ध्यान रखिएगा, जो भी आपके टीम में व्यक्ति है उसका दिल से सम्मान कीजिएगा। चाहे वो नया एसोसिएट भी आज जुड़ा है उसको भी दिल से सम्मान कीजिएगा। क्यों? क्योंकि वो व्यक्ति आपको अमीर बनाने के लिए आया हुआ है। बहुत सारे लोग लाख, दो लाख, तीन लाख कमाना शुरू कर देते हैं तो नया एसोसिएट, एसोसिएट का फोन भी नहीं उठाते हैं। ऐसा ईगो कभी-कभी आ जाता है, मत लाइएगा। मैं एक कहानी सुनाना चाहूंगा। एक बस में यात्री पूरा भर करके यात्रा करने गए हुए थे, तीर्थ धाम यात्रा, भगवान के चारों धाम की यात्रा करके आ रहे थे वापस। जब वापस आ रहे थे तो अचानक रास्ते में खूब बिजली तड़कने लगी, खूब मौसम खराब हो गया, बहुत तेजी से बिजली तड़कने लगी और बस से मात्र थोड़ी दूर पे बिजली गिरी और सारे लोग डर गए। फिर थोड़ी दूर आगे बढ़ा, फिर जो है बिजली तड़की और बस से आगे आके गिरी, सब लोग डर गए, लगे भगवान को, प्रभु को याद करने कि हे प्रभु, ऐसा क्या हम लोगों ने किया है कि इस तरह से हम लोगों पे आपत्ति आ रही है। तो किसी बुद्धिमान ने कहा, इस बस में लगता है कोई न कोई एक पापी आदमी बैठा है जिसके वजह से बिजली बार-बार बस पे आकर के गिर, गिरने की कंडीशन बन रही है। अब यह हुआ, जैसे ही थोड़ा सा लोग आगे बढ़े, फिर एक अचानक से बिजली आकर के आगे तड़की, अब बाल बाल जो है बस बच गया। अब यह हुआ कि इसमें कोई पापी जरूर है, ऐसा है इसमें से एक एक आदमी, एक एक, जैसे इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, अब उसी तरह से बस में बैठे हुए थे। यह हुआ कि एक एक आदमी जो है इस बस से उतर करके उस पेड़ तक जाएगा और उस पेड़ को छू करके आकर के बैठेगा। जो पापी होगा उसके ऊपर बिजली गिर जाएगी और वो मर जाएगा और सभी लोग बच जाएंगे। अब सभी लोग बारी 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 से जाने लगे। जो जाता था उसकी धड़कन बढ़ जाती थी, अरे कहीं पापी मैं ही तो नहीं हूं। और लोग जाते थे और जा करके जैसे छू करके आते थे, बस में बैठ गए तो बड़ी रिलीफ हो जाती, मैं पापी नहीं हूं। करते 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 बस पूरा खाली हो गया और छू करके लोग आके बैठ गए। एक आदमी लास्ट में बचा, सबकी नजर उसी पे, बस करो यही है। और जैसे ही वो आदमी उतरता है और पेड़ को छू करके जैसे ही वापस मुड़ता है, तैसे ही अचानक बिजली जो है बस पे गिर जाती है और सभी लोग मर जाते हैं। ये कहानी मैं आपको इसलिए सुना रहा हूं कि आपके टीम के पता नहीं किस व्यक्ति की वजह से आप सफल हो रहे हैं, आपको भी पता नहीं है।
यह बात आपको भी पता नहीं है किसकी वजह से आप सफल हो रहे हैं। वो महिला है या पुरुष है, जो भी है, उसका सम्मान दिल से कीजिएगा। नया एसोसिएट भी आए, दिल से उसको सम्मान दीजिएगा। आपका स्वागत है हमारी टीम में, कहीं भी मिलिएगा तो। अगर आप इस तरह से करते रहेंगे तो सबके दिलों पर राज करेंगे। इतना प्यारा बिजनेस है ये। और इसमें इतने सारे लोग अगर आए हुए हैं, इतने सारे लोग, हमारे जो प्यारे साथी आए हुए हैं, हमारी बहुत सारी बहनें भी आई हुई हैं, मैं चाहूंगा इन सारी बहनों के लिए जोरदार ताली होनी चाहिए। अब इतने सारे लोग अगर यहां पे आए हुए हैं और कोई व्यक्ति अगर मुझसे मिलता है और मैं एटीट्यूड में उसको देख करके और चला जाऊं, अगर वो बोलते हैं sir good IMC, good IMC, good IMC, और हम चले जाएं, क्या आपको अच्छा लगेगा? आपको अच्छा लगेगा? भैया जब आपको अच्छा नहीं लगा वही काम आप करेंगे तो किसी को अच्छा लगेगा क्या? उनकी भावनाओं को समझिए, उन्होंने सही बोला है। बात समझिए, जो चीज हमें अच्छा नहीं लगता वो किसी को अच्छा नहीं लगेगा। तो दिल से प्यार से बोलिए। आपने कभी भी देखा होगा हमारे डॉक्टर अशोक भाटिया जी को, सत्यन भाटिया जी को, जो किस तरह से लोग प्यार से हंसते हुए मुस्कुराते हुए बोलते हैं। तो हमेशा इस काम को जरूर कीजिएगा, मुस्कुराते हुए मिलिए, किसी से मिलिए और दिल से मिलिए और सबका सम्मान कीजिए। मैं एक दिन इस कंपनी में आया था तो मैं भी जीरो था और आज मैं हीरो हूं। बहुत सारे लोग आज जीरो होंगे लेकिन वो भी हीरो बनेंगे, ये मेरी गारंटी है। सिर्फ यहां टिके रहिएगा।